Hey guys Flipcard पे September मन्त वाली Big Saving Day sale start हो चुकी है ये sale plus members के लिए होने वाली है 17 September शाम 6 बचे से start और चले कि 20 September तक और नॉर्मल members के लिए होने वाली है ये sale 18 September to 20 September इस sale में आपको HBI credit card के उपर 1250 रूपीज का instant discount देखने को मिल रहा है और कुछ ऐसे स्मार्टफोन भी जिनके सक्सेसर अभी लांच होने वाले उसी प्राइस पॉइंट पर आपको वीडियो में सब कुछ बता दूंगा इसकी फुल हटी प्लस स्क्रीन देखने को मिल जाए कि 90Hz रीफ्रेश रेट के साथ 14,000 रुपीस के प्राइस पॉइंट पर आपको 6GB रैम और 64GB की इंटरन स्टोरेज दी जा रही है पेच्छे के तरफ वाट कैमरा का सेटप रहे 48 प्लस 8 प्लस 2 ब्लस 2 तू मेला पिक्सल का तो मेगा पिक्सल का मेक्रो सेंजर और 16 मेगा पिक्सल का सेलफी गैमरे साइड मांटेड फिंगर्पेंट यहां पे दिया गया है लेकिन यहां पे बैटरी और प्रोसेसर काफी बढ़िया है बैटरी आपको 5000 इमेज की देखने को मिल जाती है विट 33 वाट पास चार्जिंग सपोर्ट और बॉक्स के अंदर ही आपको 33 वाट का चार्जर देखने को मिल जाता है स्नैपड्रेगन 720G प्रोसेसर है साथ में 618 GPU दोस्तों स्नैपड्रेगन प्रोसेसर का एडवांटेज है कि जल्दी हीट इशू नहीं आता है लेकिन मीडियाटेक में थोड़ा सा हीटिंग इशू आता है इसमें भी आपको 48 MP के Quad camera का setup दिया गया 48 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 2 MP के sensor थे 5 MP का macro 2 MP का depth और 8 MP का Ultra wide angle sensor और selfie camera है वह 16 MP का जो के पंच hole के अंदर है दोस्तों बात करते हैं Poco M2 Pro के इसमें आपको 4 MP 64 GB वाले वेरियन देखने को मिल जाते है 14,000 रुपीस में दोनों फोंस में आगर आप SBI का credit card उस करते हैं तो आपको 1250 रुपीस तक का discount देखने को मिल जाएगा मतलब यह फोन आप लोगों को लगबख बढ़ेंगे कुछ 12,000 के आसपास दोस्तों यहां पे आपको वीबो का Z1 Pro को completely ignore करना है क्योंकि फोन बुरा नहीं है लेकिन इसके pricing बहुत ही जादा रखी गई 6 plus 128 GB वाले वेरेंट के लिए 18,000 रुपीस की pricing के Snapdragon 712 processor के लिए मैंने यह phone एक साल पहले कुछ purchase किया था लगबख 13,000 रुपे में 4 plus 64 GB वाला वेरेंट मुझे लगता है इतना price difference आना नहीं चाहिए GST बढ़ने के बाद दोस्तों अब थोड़ा price उपर करने के बाद 17,500 5 plus 2 आप समझी गए होंगे 5 megapixel का macro 2 megapixel का depth 8 का ultra wide angle और selfie camera की बात करें तो इसमें आपको pop-up selfie camera देखने को मिलता है जो इस price point पे इतनी बड़ी है specifications के साथ और कोई भी smartphone में देखने को नहीं मिलता इस phone में आपको stock android के जैसा experience देखने को मिल जाता है motorola की तरफ से और साथ में 5000 m में इसकी बड़ी बैटरी भी is snapdragon 730 G processor काफी powerful processor और 18 watt का fast charger भी दिया गया box में लेकिन जो यहां पर refresh rate दिया जा रहा है वो दिया जा रहा है 60 Hz का normal वाला refresh rate दोस्तों अग्ला smartphone Poco X Pro 17500 रुपीस का में recommend करूंगा अभी आगर आपको इतनी urgent नहीं तो आप यह phone मत लीजेगा क् आपको X3 launch हो रहा है 22nd September को इसका भी वीडियो आपको आमारे चैनल पर जल्दी देखने को मिल जागा लेकिन मैं फिर भी आपको एक बार इसकी स्पेसिपिकेशन बता देता हूं इसमें आपको मिलता है स्नैप्रेगन 730 G प्रोसेसर साथ में 120 Hz की दिफ्रेश रेट स्क्रीन है 4500 एमेज की बड़ी बैटरी लिक्विड कुलिंग टेकनलोजी भी है इस फोन में और 27 वाट का फास्ट चार्जर भी लेकिन कंप्लेंस आती है इस फोन का जो बैटरी बेकप है वह इतना बढ़िया नहीं है बैटरी काफी जल्दी ड्रेन हो जाती है कॉर्ट का सेटप दिया गया 64 मेगापिक्सल का में केमरा है 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और 22 मेगापिक्सल के मैक्रों डेप सेंसर दिये गए सामने की तरफ आपको ड्यूल पंचल देखने को मिल रहा है 20 प्लस 2 मेगापिक्सल कैमरा के साथ जो 2 मेगापिक्सल यहां बेभी वह ठेप सेंसर फोन तो काफी अच्छा है लेकिन अभी सकसेसर आने वाला है तो मैं आपको इतना फोन strongly recommend नहीं करूंगा दोस्तों जो अगला स्मार्टफोन आता है वो है यहां पर हमने 6 प्रों को इसली इस फोन की खास बात है किसमें आपको सूपर एमृट डिस्प्ले होने के साथ 65 वाट का सूपर चार्ज देखने को मिल जाता है जो आपके फोन को काफी बढ़िया तरीके से काफी फटा-फट चार्ज कर लेती है उसमें प्रोसेसर है वह रियल्मी 6 प्रो के जैसी 720 G प्रोसेसर देखने को मिल जाता है से 7500mAh बैटरी है और साथ में 30W का Fast Charger भी आपको बॉक्स में देखने को मिल जाता है Snapdragon 720G प्रोसेसर है और सामने की जारब ड्यूल पंच होले इसमें आपको 16 प्लस 8 Megapixel का कैमरा देखने को मिल जाता है 16 Megapixel का Primary और 8 Megapixel का Ultra Wide Angle Sensor है लेकिन दोस्तों Realme 6 Pro में आपको बहुत ही बड़ी आइडवांटेज मिलता है इसमें आपको 12 Megapixel का Telephoto lens भी देखने को मिल जाता है रेर साइड में और जो मेन केमरा है वह 64 Megapixel का थर्ड केमरा है Ultra Wide Angle Sensor 8 Megapixel का और 2 Megapixel का Portrait Sensor अगला smartphone आता है थोड़ा सा प्राइज हाइक करने पे 23,000 में Redmi का K20 Pro फ्लेक्षिब लेवल की performance है इस smartphone में यह smartphone थोड़ा ज्यादा पुराना हो चुका है लगबग 1.5 साल पुराना हो चुका है मेरे हिसाब से आपको फ्लेक्षिब लेवल परफॉमस्स देखने को मिल जाती है क्यूंकि इसमें आपको Snapdragon 855 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है 27W की Fast Charging सपोर्ट करता है फोन 4000 इमेज की बड़ी बैटरी है 6.4 इंचेस की Full HD Plus डिस्पले 60Hz refresh rate के साथ इसकी डिस्पले थोड़ी बड़ी लगती क्यूंकि इसमें आपको कोई भी उपर की तरफ नौज देखने को नहीं मिलता है इसमें आपको 20MP का rising pop-up camera देखने को मिल जाता है और रेर साथ में 48 Plus 13 Plus 8MP का triple camera setup है 48 का main है सोनी आयमेक्स 586 sensor बिद अपर चेरे 1.7 13MP का telephone और 8MP का ultra wide angle sensor अगर मतलब आपको camera हाग भी high priority नहीं और आपको gaming करनी तो ये phone 22,000 की price में आपके लिए बहुत मस्त हो सकता है और अगर आप HBI का credit card यूज करते हैं तो आपको और भी discount दिखने को मिल जाएगा दोस्तों अगला smartphone आता है 27,000 रुपीज की price point पे OPPO की तरफ से ये smartphone ने OPPO Reno 10X Zoom ये smartphone भी काफी टाइम पहले लॉंच हो चुका था लगबग आज से देट साल पहले OPPO की तरफ से मुझे लगता है ये one of the best smartphone अपनी price point पे अगर आप prepaid order करते हैं तो आपको लगबग 12,000 के आसपास का discount देखने को मिल जाएगा तो इसके साथ phone आपका हो जाता है 27,000 का बात करें इसकी specifications की तो इसमें आपको 6.6 inches की full HD plus display देखने को मिलती है और उपर की तरफ आपको rising shark camera देखने को मिलता है जिसके अंतर 16 Megapixel का camera दिया गए रेर साइड में triple camera का setup है 48 plus 13 plus 8 Megapixel यह phone मेंने इसलिए सलेक किया क्यूंकि इसकी जो performance है वह फ्लेक्शिप लेवल की snapdragon 855 processor के साथ काफी बढ़िया प्रोसेसर है तो मतलब phone में आपको performance काफी बढ़िया मिलने वाली और साथ में 4065 mm की बैटरी है MacBook 3.0 charging को भी phone support करता है और box में आपको ऐसा charger भी मिलता है इतना ही नहीं Redmi k20 pro की तरह इस phone में भी आपको in display fingerprint sensor देखने को मिल रहा है emoled screen होने के विज़ा से दोनों ही phones में आपको emoled screen देखने को मिल जाती है लेकिन 10x zoom में आपको 3.5mm audio jack देखने को नहीं मिलता वहीं करते हैं स्मार्टफों की जो लोगों को 10-11,000 के price point पे चाहिए वह है Poco M2 दोस्तों यह rebrand रेट्मी 9 प्राइम का मैंने काफी ट्राइम पहले ट्राइब किया था एक महिना पहले रेट्मी 9 प्राइम लेने का लेकिन मुझे नहीं मिला लेकिन अभी Poco M2 आज चाहिए 6 प्लस 64 GB वाला वेरेंट स्टार्ट होता है 11,000 से इसमें भी आपको कुछ 750 रूपी का बैंक डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा अलग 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 बैंक कार्ट पर लेकिन यह सेल स्टार्ट होने वाली मंडे को इसकी सेल तो आप जरूर से चेक आउट कर लेना दोस्तों अभी 10-12,000 के रेंज में एक और सीरीज लांच होने वाली रियल मी नार्जो 20 सीरीज अभी रियल मी नार्जो 10 सीरीज को आप बेलकुल भी पर्चेस मत करना उन में से कोई भी फोन मत लेना नाहीं नार्जो 10 और नाहीं नार्जो 10 है आप वेट कर सकते नार्जो 20,20 प्रो और 20A के लिए जिनका में डेडिकेटर वीडियो बनाऊंगा उनके लांच होने से पहल यह फोन अभी तक 5G सपोर्ट नहीं करता है इसका जो हायर वेरेंटी 45,000 वाला वो सपोर्ट करता है इस फोन में आपको 6.44 इंचिस की फुल HD प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और साथ में 240 हर्ट का टच सेंप्लिंग रेड भी दिया गया इस पोन में कॉर्ड कैमर तो एवरेजी परफॉर्म करते हैं लेकिन जो नॉर्मल परफॉर्मेंस से आप गेमिंग करते हैं और कोई भी टास्क करते हैं तो काफी आपको बढ़िया रिस्पॉंस मिलता है फोन की तरफ से और दोस्तों बागी जो भी फोन से ओपो रेनो 2F वगयरा और जो भी आपको दिखते हैं ओपो या वीवो के 10-12,000 वाले में रिकमेंड करूंगा कि आप वो फोन मत कंस्टर कीजिए क्योंकि उनका प्राइस बहुत ज्यादा है अपनी स्पेसिपिकेशन के हिसाब से जिसे हर बार की तरह होता है तो आज की इंट्रस्टिंग वीडियो में इतना ही था और अमीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आयोगी और आपका टाइम और पैसे दोनों ही बचे होंग यह वीडियो देखने के पाद और अगर आपको लगता है कि किसी फ्रेंड या फैमली मेंबर को यह वीडियो को नीड़ हो तो उने प्लीज यह वीडियो शेर कीजि मैं आपसे मिलता हूँ अपनी नेक्स वाई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई